Hello students, welcome to my class. आज हम लोग Chapter 9 का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर सॉल्व करने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन 1, जीपी मर्डॉक के अनुसार नातेदार के कितने प्रकार होते हैं? Option A 33, B 120, C 55, D 155। इसका आंसर है ऑप्शन ए 33। नेक्स्ट क्वेश्चन, परिवार वह छोटा तथा सूक्ष्म समूह है जो यौन संबंध पर आश्रित है तथा संतान के जन्म और पालन पोषण की व्यवस्था करता है। परिवार की यह परिभाषा किसने दी है? Option A MacIver, B Morgan, C Comte, D Weber. Answer है ऑप्शन ए मैकाइवर। क्वेश्चन, बहुपत्नी विवाह वह विवाह है जिसमें आदमी रख सकता है। ऑप्शन ए दो से अधिक पत्नियां, बी एक पत्नी, सी दो पत्नियां, डी सीमित संख्या में पत्नियां। इसका आंसर है ऑप्शन ए दो से अधिक पत्नियां। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त परिवार में मनाही है कि श्रमिक गतिशीलता हो, व्यक्तिवाद हो। ऑप्शन ए श्रमिक गतिशीलता हो, बी व्यक्तिवाद हो, सी भूमि के बंटवारे, डी इनमें से सभी। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी इनमें से सभी। संयुक्त परिवार में ये सारी बातों की मनाही होती है। नेक्स्ट, नातेदारी के कितने प्रकार होते हैं? ऑप्शन ए एक, बी दो, सी तीन, डी चार। इसका आंसर है ऑप्शन बी दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू विवाह कानून कब पारित हुआ? Option A 1961, B 1958, C 1954, D 1955। इसका आंसर है ऑप्शन डी 1955। नेक्स्ट, जब दो या दो से अधिक भाई मिलकर किसी एक स्त्री से विवाह करते हैं तो इस विवाह को कहते हैं। ऑप्शन ए बहुविवाह, बी भातृक बहुविवाह बहुपति विवाह, सी अभातृक बहुपति विवाह, डी अंतर्विवाह। इसका आंसर है ऑप्शन बी भातृक बहुपति विवाह।
नेक्स्ट क्वेश्चन, नागा, भील तथा गोंड जनजातियों में कौन सा विवाह प्रचलित है? ऑप्शन ए परिवीक्षा विवाह, बी क्रय विवाह, सी हरण विवाह, डी सेवा विवाह। इसका आंसर है ऑप्शन सी हरण विवाह। नेक्स्ट, मार्गन ने परिवार के उद्विकास के स्तर पर स्वीकार किए हैं। ऑप्शन ए दो, बी तीन, सी चार, डी पाँच। आंसर डी पाँच। संयुक्त परिवार की प्रमुख विशेषता है। ऑप्शन ए बड़ा आकार, बी सामूहिक संपत्ति, सी परस्पर रक्त संबंध, डी ये सभी। आंसर है ऑप्शन डी ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नातेदारी प्रथा वह व्यवस्था है जो व्यक्तियों को विकसित सामाजिक जीवन में, व्यवस्थित सामाजिक जीवन में परस्पर सहयोग करने की प्रेरणा देती है। यह कथन है ऑप्शन ए चार्ल्स विनिक का, बी रेडक्लिफ ब्राउन का, सी रॉबिन फॉक्स का, डी एस सी दुबे का। इसका आंसर है ऑप्शन बी रेडक्लिफ ब्राउन का। नेक्स्ट, विवाह के आधार पर स्थापित होने वाली नातेदारी कहलाती है। ऑप्शन ए प्राथमिक नातेदारी, बी रक्तमूलक नातेदारी, सी विवाह मूलक नातेदारी, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर है ऑप्शन सी विवाह मूलक नातेदारी। नेक्स्ट, किस समाजशास्त्री ने परिवार के संगठन में रक्त संबंध पर अधिक जोर दिया है? Option A Clare, B Kingsley Davis, C Bogardus, D General Assembly. Answer है ऑप्शन ए क्लेयर। निम्नलिखित, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा संगठन प्रत्यक्ष सहयोग पर आधारित है? ऑप्शन ए पार्लियामेंट, बी परिवार, सी सरकार, डी जनरल असेंबली। आंसर है ऑप्शन बी परिवार। नेक्स्ट, किस परिवार को एक प्रकार का, किसने परिवार को एक प्रकार का मनोवैज्ञानिक आराम गृह कहा है? Option A MacIver and Page ने, बी ऑगबर्न एंड निमकॉफ ने, डी बर्गेस एंड बगेल ने, डी सदरलैंड एवं वुडवर्ड ने। इसका आंसर है ऑप्शन बी ऑगबर्न एवं निमकॉफ ने परिवार को एक प्रकार का मनोवैज्ञानिक आराम गृह कहा है। नेक्स्ट है, कौन सा कथन परिवार के लिए उपयुक्त नहीं है? ऑप्शन ए, परिवार समाज की प्रारंभिक इकाई है। बी, परिवार एक समिति भी है और एक संस्था भी है। सी, परिवार की प्रकृति अस्थायी होती है। डी, परिवार में यौन संबंधों की सामाजिक स्वीकृति रहती है। इसका आंसर है ऑप्शन सी, परिवार की, की प्रकृति अस्थायी होती है। नेक्स्ट, किनके शब्दों में परिवार लगभग एक स्थायी समिति है? Option A MacIver and Page, B Ogburn and Nimkoff, C Vicenzz and Vicenzz, D Burgess and Locke. इसका आंसर है option A MacIver and Page. Next है, निम्नलिखित कार्यों में कौन सा कार्य परिवार से संबद्ध है? ऑप्शन ए समाजीकरण का कार्य, बी आर्थिक कार्य, सी सांस्कृतिक कार्य, डी उपर्युक्त सभी। आंसर है ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट, मैकाइवर तथा पेज के अनुसार परिवार का कौन सा लक्षण सही नहीं है? ऑप्शन ए सार्वभौमिकता, बी विस्तृत आकार, सी भावात्मक आधार, डी सामाजिक नियमन। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी सामाजिक नियमन। नेक्स्ट है, निम्नांकित कथनों में परिवार से संबद्ध कौन सा कथन, कौन सा लक्षण सही नहीं है? ऑप्शन ए परिवार कुछ लोगों का संग्रह है, बी परिवार समाजीकरण की एक इकाई है, सी परिवार एक सार्वभौमिक संस्था है, डी परिवार का प्रधान उद्देश्य यौन संबंधों की स्थापना है। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए परिवार कुछ लोगों का संग्रह है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिवार की उत्पत्ति के बारे में मैकाइवर तथा पेज के अनुसार कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए परिवार की उत्पत्ति के मूल में पशुवत यौन संबंधों को नियंत्रित करना था, बी आदिम समाज में परिवार नहीं था, सी मानव जीवन के विकास में कोई की मानव जीवन के विकास की कोई भी अवस्था में कोई भी अवस्था ऐसी नहीं थी जिसमें कि परिवार नहीं था, डी समाज की एक ऐसी समाज एक ऐसी व्यवस्था समाज की एक ऐसी अवस्था थी जिससे आगे चलकर परिवार निकला। तो होगा इसका आंसर ऑप्शन बी आदिम समाज में परिवार नहीं था।
लास्ट क्वेश्चन है, परिवार सामाजिक नियंत्रण की कैसी व्यवस्था है? ऑप्शन ए सार्वभौमिक, बी विशाल, सी लघु, डी विस्तृत। इसका आंसर है ऑप्शन ए सार्वभौमिक। परिवार सामाजिक नियंत्रण की एक सार्वभौमिक व्यवस्था है। तो यहाँ पर हमारा परिवार और नातेदारी चैप्टर यहीं समाप्त होता है, जिसका हम लोग क्वेश्चन आंसर कर चुके, ठीक है। और आगे हम यहाँ से हमें सामाजिक संस्थाओं के बारे में नहीं पढ़ना है, इसके आगे वही सब चैप्टर है। तो आगे हम नया चैप्टर शुरू करेंगे, जिसमें कि जिसका टॉपिक होगा, अभी मैं बताती हूँ आप लोगों को, जिसका टॉपिक होगा क्षेत्र कार्य एवं उपकरण की प्रविधियाँ। फील्ड वर्क के बारे में हम लोग बात करेंगे अगले क्लास में। आज के क्लास के लिए इतना ही है। धन्यवाद।